शादी, पार्टी या फिर 30 तोहर किसी भी स्पैशललौ के एजन में आपको जाना है ना आपको फेशल करवाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है कोई पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है पार्दर जाने की जरूरत नहीं है नवरात्री के स्टार्ट होने के साथ ही स्टार्ट हो जाता है शादियों वाला सीजन और उसके बाद फिर करवाचोध दिवाली तरहारों और शादियों का सीजन चल पड़ा है अब भई बनता ही है और यह बलगद दिखने के लिए छीज़ वी तो कुछ special होनी चाहिए ना ज चैसे अब दुलहन हो या फिर दुलहन के खासम खास या फिर कोई भी कैस्ट हो कोई भी से लगाई और अपनी स्किन को आप बेदाग निखरा हुआ चमकता हुआ ग्लोई एकदम जो आप चाहते हो ना एक चुल में दिखना हो आपको इसी फेस पैक से मिल जाएगा तो किस तर हम ले लेंगे गेहूं का आटा एक चममच गेहूं का आटा हम ले रहे हैं वही जो रोटी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं कोई सावी आटा जो आप खाने में इस्तेमाल करते हैं वो आप यहां पे ले सकते हो एक चममच आपको लेना है और गेहूं का आटा ना गुणो क्योंकि बहुत सरी डिशिज में हम इसे यूज करते हैं और मुस्तली जब हम कोई भी ग्रेवी वाली चीज बनाने वाले होते हैं तो उसको गाड़ा करने के लिए यूज करते हैं तो यह आपको एक चमच लेना है एंड अब यह मैंने लिया है एक चमच मुलतानी मिट्टी प सकते हैं इसके बाद ले रही हूं आदा चमच सेंडल वूड पावडर चंदन पावडर जो की गुणों से भरपूर होता है और आपकी स्किन को यंग और टाइट बनाये रगता है अब यह दिखे मेरे हाथ में है यह कपूर की टैबलेट है दोर पर की आती है मार्केट में इसको इसली मिल जाती है जो हम पूजा में इस्तेमाल करते हैं वही वाली और आपने सुनी रखाओगा कि सर्दी जुकाम के लिए भी बहुत ही ज्यादा कारगर होती है इसकी जो खुश्बू होती है बहुत ही ज्यादा अट्रक्टिव जैसी होती है एक दौपके फेस पैक को मलब एक दम खुश्बूदार बना देगी और स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फाइदे बंद है तो मैंने इसे अच्छी तरह से यहीं पर कूट लिया है ताकि इसका पाउडर बन जाए क्योंकि पाउडर फॉर में हमें लेनी है आदी सी टेवलेट काफी रहेगी और अगर आपको सूट ना करती हूँ ऐसी कोई भी चीज जो आपको सूट नहीं करती है वो आपको स्किप कर सकते हैं अब मैं इसमें एड करूंगी लगवागी एक चमज के करीब शहएद एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर होता है आपकी स्किन को नैचुरली मॉस्चराइ के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूं कच्चे दूद का और अगर आपकी बहुत ज़ादा ऑइली स्किन है तो आप यहां पे गुलाब जल का भी इसतेमाल कर सकते हैं जैसे भी आपको सूटेवल लगे उस तरीके से आप ले सकते हैं या फिर आप दहीं भी आड कर सकते हैं दह इसस्ते लगासाना हैं कितना आसान ही के लिए परीदेर जरूरत जक्छा सही जट पड़ने के आपको सब्सक्राइन में दिए लगाने है निटनी प्लग्स्ट denam भी उतना ही इंपोर्टेंट होता है क्रें अगर कुछी चीज को बना तो लेते हैं यौIDE किकिन और यह different तो आपको छेहरे को थोड़ा सा गीला कर लेना चाहिए तो इसे गुलाब जल की मदद से या फिर आप ठोड़ा सा पानी का छिंटा मा लिजे उसके बाद ही आप स्क्रब करना स्टार्ट करें जो भी गंदगी अपके पोर्स चली जाती है तो उसे बहुत ही बेस्ट आप्चन है अगर आपको अब इसको रचाया कि अब नहीं करना है तो क्या कि आप इसे एक फीस पैक की तरह लगालीजे जैसे आप फीस पैक की लगाते हैं चैटिसे फिंगर की मदद से ब्रश की मदद आपको फाइदा भी दे देती है तो जैसे ही आप कमफर्टेबल हो उस तरीके से आपसे लगाईए इसको सूखने दीजिए मताब खुद से जब तक यह सूखता नहीं है तब तक आपसे सूखने दीजिए एंड जब आपको यह फेस्टेक सूख चुका है तो एक छींटा मार सक दम से ही नहीं रगड़ने लग जाना है तो यह इसको खाल के हाथों से जैए हम दुलन को उपटन और क्चुका ही रिष्टेदार होते ना सब के सम लख जारएड सानके बहुत विर्यूर से हलके हाथे हम भी हमको उप्तन लगाते है चाचिया पैँया उर्टें उर्दम् पेरों पे अगर कोहनियों पे बाजू पे अगर आपको टैनिक हो गई है कहीं पर भी आपको टैनिक की समस्या हो गई है तो आप इसे लगाईए एंड हलके हाथों से रव कटे हुए से उतारिए आपको ऐसा लगेगा ना कि वह आज के दिन में सारी धूल मिटी जो भी अगर आपको नुक्सान नहीं होने वाला है फाइदे बहुत होंगे अचा कितनी देर लगाना होता है वैसे तो जब तक ये खुद से सूपता है तब तक आप लगा के रख सकते हैं अगर आपको इतना टाइम नहीं है 10-15 मिनिट में आप इसे दो लीजिए अगर आप स्क्रब की तरह लगा रहे हैं तब भी आप फिर बार में से सूखने दीजिए और नॉर्मल वाटर से अपने चेहरे को अच्छे से दो लीजिए दोने के बाद एक चीज का ध्यान जरूर रखिएगा कि आपको अपने चेहर करना है और मौशराइज भी करना है और कहीं पर भी अगर बाहर जाते हो दिन में आप बाहर जा रहे हो क्योंकि बहुत सदा हामफुल संरेज होती है जो कि हमारे चेहरे आपको पता नहीं चलता इस चीज का आप तो सोचोगे कि हाँ भी हम तो चहिया चहिया में चले हुए लेकिन यह हामफुल संरेज आपके स्किन को डीपली बहुत नुकसान पहुंचाती है जो पिग्मेंडिशन के समझ से आप बोलते हो ना तो मोस्ली हमें उसी वज़े से यह हो जाती है तो आपको संस्क्रीन लगा करके ही निकलना चाहिए संस्क्रीन अचाहिए एक बात और क आपको संस्क्रीन लगाने की ज़रूरत नहीं होती है अगर आप मौर्नी की दूप है उसके बाद भी बारावजे तक अगर कहीं पर भी जाने हो तो ज्यादा जो खतरनाक होती है ना बारावज के माद एक दम जब सूरज की किरने एक तम सीधी बढ़ती है ना तो वह हामफ कैसे संस्क्रीन को चूस कर सकते हैं I hope मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी वाकि आगर जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब को बटन दबाने भी पिलकूर में द भूलेगा वाकि इससे तर के और भी एच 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 वीडियो में आपके लिए कि आती रहती हूं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना तभी आपको नेक्स्ट आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते हैं तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नमश्कार थेंक्यू